अस्सी करोड़ लोगों को पाँच किलो भोजन या अनाज प्रति माह 2028 तक देने का वर्तमान सरकार का वादा। और उसकी देखा देखी विपक्ष द्वारा यह कहा जाना कि हम तुम्हें 10 किलो अनाज प्रति माह देंगे, जिसके आधार पर आने वाला परिणाम यह बताता है कि आज भी भारत में मानवाधिकार सबसे बड़ा विषय है और मानवाधिकार उल्लंघन और मानवाधिकार के बीच में चलने वाला यह दोलन बार बार इस बात के लिए हमें प्रेरित करता है कि हम किस सरकार को बदल दें और किस सरकार को बैठाएँ। अभी भी देश की जनता इस बात पर चुनाव करती है कि उसे खाना कौन ज़्यादा देगा, उसे पैसा कौन ज़्यादा देगा। और इस तरह मानवाधिकार में फर्स्ट जनरेशन के मानवाधिकार, सेकंड जनरेशन के मानवाधिकार के बीच में ही भारत उलझा हुआ है। थर्ड जनरेशन का मानवाधिकार, फोर्थ जनरेशन के मानवाधिकार की तो बात करना ही कल्पना है। और ऐसे में विकसित राष्ट्र की बात कैसे की जा सकती है? जिस देश की जनता के लिए अभी भी रोटी के आधार पर यह निर्धारित कर लेना कि किस सरकार को लाना है और किस सरकार को हटा देना है, यह एक गंभीर विषय वस्तु है और इस पे हम सबको सोचना होगा, तभी राष्ट्र आगे बढ़ेगा।